लीजिए सुनिए मोहनदास करमचंद गांधी यानी महात्मा गांधी की आत्मकथा, सत्य के साथ मेरे प्रयोग के तीसरे भाग के चौदहवें अध्याय, क्लर्क और बैरा का वाचन। वाचन समीर गोस्वामी का है। कांग्रेस के अधिवेशन को एक दो दिन की देर थी। मैंने निश्चय किया था कि कांग्रेस के कार्यालय में मेरी सेवा स्वीकार की जाए तो सेवा करूँ और अनुभव लूँ। जिस दिन हम पहुँचे, उसी दिन नहा धोकर मैं कांग्रेस के कार्यालय में गया। श्री भूपेंद्रनाथ बसु और श्री घोषाल मंत्री थे। मैं भूपेंद्र बाबू के पास पहुँचा और सेवा की मांग की। उन्होंने मेरी ओर देखा और बोले, मेरे पास तो कोई काम नहीं है, पर शायद मिस्टर घोषाल आपको कुछ काम दे सके। उनके पास जाइए। मैं घोषाल बाबू के पास गया। उन्होंने मुझे ध्यान से देखा और जरा हंसकर मुझसे पूछा, मेरे पास तो क्लर्क का काम है, आप करेंगे? मैंने उत्तर दिया, अवश्य करूँगा, मेरी शक्ति से बाहर न हो। ऐसा हर काम करने के लिए मैं आपके पास आया हूँ। नौजवान, यही सच्ची भावना है। और पास के बगल में खड़े स्वयंसेवकों की ओर देखकर बोले, सुनते हो, ये युवक क्या कर रहा है? फिर मेरी ओर मुड़कर बोले तो देखिए, ये तो है पत्रों का ढेर और ये मेरे सामने कुर्सी है, इस पर आप बैठिए। आप देखते हैं कि मेरे पास सैकड़ों आदमी आते रहते हैं। मैं उनसे मिलूं या इन बेकार पत्र लिखने वालों को उनके पत्रों का जवाब लिखूं। मेरे पास ऐसे क्लर्क नहीं है जिनसे ये काम ले सकूँ। पर आप सबको देख जाइए, जिसकी पहुँच भेजना उचित समझें उसकी पहुँच भेज दीजिए। जिसके जवाब के बारे में मुझसे पूछना ज़रूरी समझें मुझे पूछ लीजिए। मैं तो इस विश्वास से मुग्ध हो गया। श्री घोषाल मुझे पहचानते न थे। नाम धाम जानने का काम तो उन्होंने बाद में किया। पत्रों का ढेर साफ करने का काम मुझे बहुत आसान लगा। अपने सामने रखे हुए ढेर को मैंने तुरंत निपटा दिया। घोषाल बाबू खुश हुए। उनका स्वभाव बातूनी था। मैं देखता था बातों में वे अपना बहुत समय बिता देते थे। मेरा इतिहास जानने के बाद तो मुझे क्लर्क का काम सौंपने के लिए वे कुछ लज्जित हुए, पर मैंने उन्हें निश्चिंत कर दिया। कहाँ आप और कहाँ मैं। आप कांग्रेस के पुराने सेवक हैं, मेरे गुरुजन हैं। मैं एक अनुभवहीन नवयुवक हूँ। ये काम सौंप कर आपने मुझ पर उपकार ही किया है, क्योंकि मुझे कांग्रेस में काम करना है। उसके कामकाज को समझने का आपने मुझे अलभ्य अवसर दिया है। घोषाल बाबू बोले, असल में यही सच्ची वृत्ति है, पर आज के नवयुवक इसे नहीं मानते। वैसे मैं तो कांग्रेस को उसके जन्म से जानता हूँ। उसे जन्म देने में मिस्टर ह्यूम के साथ मेरा भी हिस्सा था।
हमारे बीच अच्छी मित्रता हो गई। दोपहर के भोजन में उन्होंने मुझे अपने साथ ही रखा। घोषाल बाबू के बटन भी बैरा लगाता था। ये देखकर बैरे का काम मैंने ही ले लिया। मुझे वो पसंद था। बड़ों के प्रति मेरे मन में बहुत आदर था। जब वे मेरी वृत्ति समझ गए तो अपनी निजी सेवा के सारे काम मुझसे लेने लगे। बटन लगाते समय मुझे मुस्कुराकर कहते, देखिए ना, कांग्रेस के सेवक को बटन लगाने का भी समय नहीं मिलता, क्योंकि उस समय भी उसे काम रहता है। इस भोलेपन पर मुझे हंसी तो आई, पर ऐसी सेवा के प्रति मन में थोड़ी अरुचि उत्पन्न न हुई, और मुझे जो लाभ हुआ उसकी तो कीमत आंकी ही नहीं जा सकती। कुछ ही दिनों में मुझे कांग्रेस की व्यवस्था का ज्ञान हो गया। कई नेताओं से भेंट हुई। गोखले, सुरेंद्रनाथ आदि योद्धा आते जाते रहते थे। मैं उनकी रीत नीत देख सका। वहां समय की जो बर्बादी होती थी उसे भी मैंने अनुभव किया। अंग्रेजी भाषा का प्राबल्य भी देखा। इससे उस समय भी मुझे दुख हुआ था। मैंने देखा कि एक आदमी से हो सकने वाले काम में अनेक आदमी लग जाते हैं, और ये भी देखा कि कितने ही महत्वपूर्ण काम कोई करता ही ना था। मेरा मन इस सारी स्थिति को टीका किया करता था, पर चित्त उदार था, इसलिए ये मान लेता था कि जो हो रहा है उसमें अधिक सुधार करना संभव न होगा। फलतः मन में किसी के प्रति अरुचि पैदा न होती थी। अभी आप सुन रहे थे मोहनदास करमचंद गांधी यानी महात्मा गांधी की आत्मकथा सत्य के साथ मेरे प्रयोग के तीसरे भाग के चौदहवें अध्याय क्लर्क और बैरा का वाचन। वाचन समीर गोस्वामी का था।